So hello everybody, welcome back. My dear student friends, आप लोगों मैं सारे बच्चे सोच रहें कि how to prepare for the tax within one month क्योंकि SEM 5 का tax है, बच्चे लोग confused है कि tax में इतना सारा section है, कैसे prepare करें? देखे, पहले तो आपको ये समझना होगा कि tax को दो part में divide कर लिजे. One will be the theory part, another will be the sums वाला part. theory part में हम लोगों ने solution दिया है 37 questions का, उसको आप prepare कर लिजे. और sums वाला part में हम लोग जब practice classes कराएंगे, वहाँ पर important sums देंगे, वो सारा sums करिएगा. उसके अलावा आप paper में जो भी आपने classes किये होंगे, जहाँ भी आपने classes किया होगा, वहाँ से सर ने आपको जो भी guidance दिया होगा, उस guidance के हिसाब से जो भी sums आपको बताया होगा, उसके बाद last way में हम लोग important solution sums देंगे, वो वाला solve कराएंगे, आप solve कर लिजेगा. बट भाईयों और बैनों इन सब के बीच में आपके पास एक basic idea होना ज़रूरी है, syllabus का एक basic idea होना ज़रूरी है, तो आप तो सबसे पहले ये करिए, कि एक basic idea ले लिजे हर एक chapter का, उसके बाद जब आप practice करने बैठेंगे, solve करने बैठेंगे, तो सबसे पहले आप ये करिए, कि हर एक chapter का थोगा थोगा करके एक basic idea ले लिजे, ठीक है, जहां भी आप classes ले रहे हो वहां पर यहां पर आपने अपने area में, localities में कहीं भी, तो आप अपना एक basic idea ले लिजे, उसके बाद paper practice करने बैठेंगे गा, तो आपको paper solve करने में सुईदा होगा, I think this will help you to make a road map for the tax preparation, so thank you so much everybody, share this video and subscribe the channel, thank you.